Yeah hi everyone and welcome to my YouTube channel M B A Pathshala. मेरे यूट्यूब चैनल mba pathshala में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज का जो session है उसमें मैं दो चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले तो इन अस्सी डेज में हमारे क्या डूज एंड डोंट्स होने चाहिए, ठीक है, एंड हमारा जो बूस्टर कोर्स आने वाला है उसके बारे में बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर एक कंप्लीट वीडियो आप बता दो कि उस बूस्टर कोर्स में किस तरह से हम लोग चीज़ें सारी प्लान आउट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो अगर आप लोग mba pathshala की ऐप आपने इंस्टॉल नहीं करी है तो mba pathshala की ऐप इंस्टॉल कर लेना, मतलब आईओएस पे भी एंड्रॉइड पे दोनों जगह आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये हमारा इंस्टाग्राम पेज है, ये हमारा Telegram Channel है, ठीक है। अभी कुछ ऐसे उड़ती खबरें आ रही हैं कि Telegram Channel बंद हो जाएगा, तो आप लोगों को मैं इसी Telegram Channel पे WhatsApp का भी और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में WhatsApp जो हमारा चैनल है उसका लिंक डाल दूंगा, WhatsApp चैनल ज्वाइन कर लेना। अगर अगर टेलीग्राम बंद होता है तो हमारा कोई ना कोई मोड ऑफ कम्युनिकेशन तो होना चाहिए। And these are our team contact number, आप इन कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके हमारी टीम से कोई भी अपडेट ले सकते हो, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो हमारा अस्सी डेज का प्लान है, आपको पता है आज दो सितंबर है और हमारे पास मतलब लगभग लगभग पूरे अस्सी डेज का टाइम है। इन अस्सी डेज में बहुत सारी चीजें हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए, ठीक है, और बहुत सारी चीजें हैं जो हमें करनी चाहिए। अगर मैं उन चीजों के बारे में डिस्कशन करता हूं, जैसे आ, सिंपल सी बात है कि क्या करना है, ठीक है, क्या करना है तो मैं आपको बताता हूं। आपको सबसे पहले जो आपने पिछले छह महीने अगर पहले प्रिपरेशन शुरू की थी, एक साल पहले प्रिपरेशन शुरू की थी, तो आपका जो एक एक टॉपिक का रिवीजन है, क्योंकि हम लोग कई बार हमने ऐसा देखा है बच्चा सिलेबस कंप्लीट कर लेता है, उसने पूरा सिलेबस कंप्लीट किया हुआ है, बट उस बच्चे के मार्क्स नहीं आ रहे होते, कोई आउटपुट नहीं निकल रहा होता। तो इसके पीछे मुझे रीजन लगता है कि उस बच्चे ने पढ़ तो लिया, क्लासेस देख तो ली, बट उसने रिविजन नहीं किया, वो जो कॉन्सेप्ट उसने पढ़े थे उनको इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो रिवीजन बहुत ज्यादा मैंडेटरी है, आप अपना रिवीजन बहुत मतलब ऑन प्रायोरिटी रखें। स्पेशली आपको पता होना चाहिए कि कौन से सब्जेक्ट में कौन कौन से चैप्टर्स ऐसे हैं जिनका वेटेज ज्यादा है, ठीक है। तो उन टॉपिक्स को आप लोग बहुत ही मतलब सॉलिड तरीके से रिवाइज करें, ठीक है, और उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाएं, ठीक है। आपको अभी दो दिन पहले एक वीडियो मिला होगा यूट्यूब चैनल पे जिसमें मैंने पूरा अस्सी डेज का क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का क्वांट का पूरा प्लान बताया था आपको डे वाइज कि आपको डेली क्या क्या करना है, पूरा डे वाइज प्लान मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। अब मैं आपको लिटरली बताऊं, अगर आप उसको फॉलो करोगे ना तो आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। तो अस्सी डेज में रिवीजन आपको करना है, रिवीजन के साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं। और मजे की बात यह है, इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कराने के लिए मैं यूट्यूब पे लाइव आना शुरू कर रहा हूं और आज से ही शुरू कर रहा हूं, ठीक है। मतलब मंडे वेडनेसडे फ्राइडे मेरा यूट्यूब पे लाइव session हुआ करेगा। अब आज से हम शुरू करेंगे अलजेब्रा के पीवाईक्यूज, मतलब एक एक टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे। मतलब I know it's a time taking process, तभी मैं अस्सी डेज पहले कर रहा हूं इसको, टाइम भी तो लगेगा ना कंप्लीट कराने में, ठीक है। किसी किसी चैप्टर के तो थर्टी थर्टी पीवाईक्यूज हैं, ठीक है, मतलब पिछले पांच छह साल के पीवाईक्यूज कवर करेंगे। स्टार्टिंग करेंगे अलजेब्रा से आज ही से, मतलब मंडे है आज, तो मंडे वेडनेसडे फ्राइडे को मैं लाइव आया करूंगा टेन थर्टी पी एम पर, तो आप लोगों को वो क्लासेस सारी अटेंड करनी है, लाइव क्लासेस होंगी वो हमारे यूट्यूब चैनल mba pathshala पर। तो एक एक टॉपिक रिवाइज करते रहो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते रहो, ठीक है। मैं स्टार्टिंग करूंगा अलजेब्रा के पीवाईक्यूज से, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने अर्थमेटिक के पीवाईक्यूज करे हुए हैं। एक बार हम थोड़ा हमारा रूटीन बन जाएगा लाइव आने का, तो उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, बाकी कम्युनिकेट कर लिया करेंगे कि अब कौन से चैप्टर के पीवाईक्यूज तुम्हें चाहिए, तो फिर हम उसके अकॉर्डिंग कर लेंगे। लेकिन एक बार शुरू तो करते हैं चीजें, ताकि हमारे टाइमली सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर हो जाएं। दूसरी बात, रिवीजन करना है विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर अगर हम रिवीजन भी करना चाह रहे हैं और हम थोड़े एडवांस लेवल क्वेश्चंस करना चाह रहे हैं, जैसे आपने cat ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का पेपर देखा होगा, तो cat ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का पेपर अगर मैं बोलूं तो पिछले छह सात साल के देखो तो आपको पता है टू थाउजेंड सेवनटीन से लेके टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक के सारे के सारे पेपर्स की पीडीएफ इजीली अवेलेबल है, ठीक है। सिक्स सेवनटीन से लेके ट्वेंटी थ्री तक के आप खुद से अगर एनालिसिस करोगे ना तो ट्वेंटी थ्री का पेपर थोड़ा सा टफ था बाकी सारे ईयर्स के पेपर से। अब टफ का मामला पता क्या है, उनमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस हमारे पास आए थे, जैसे अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे। अब तक कैसे क्वेश्चन आ रहे थे कि कोई भी अर्थमेटिक क्वेश्चन बना उसमें एक ही कॉन्सेप्ट यूज हुआ, वो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। जैसे हम रेशो में एग्जांपल ले लें वो डायमंड वाले क्वेश्चन का, ठीक है। अब तक डायमंड से ब्रेक हो रहा था, अब डायमंड जब ब्रेक हुआ इस बार उसने मैक्सिमम मिनिमम पॉसिबल वैल्यूज के बीच का डिफरेंस भी पूछा है, ठीक है। तो उसने उस अर्थमेटिक के क्वेश्चन में एक और कॉन्सेप्ट लगा दिया अलजेब्रा का। तो स्पेशली कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसमें एक कॉन्सेप्ट ना लग के दो कॉन्सेप्ट यूज होते हो या तीन कॉन्सेप्ट यूज होते हो, इस तरह के क्वेश्चंस हमें इस टाइम पे प्रैक्टिस करने चाहिए अगर हमने सिलेबस कंप्लीट किया हुआ है। आप सब लोगों ने क्वांट पढ़ा हुआ है, आप बचपन से क्वांट पढ़ते आ रहे हो, बट पॉइंट ये है कि हम एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट पढ़ रहे हैं। जिस तरह के क्वेश्चंस cat ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आए हैं या उससे पहले वाले क्वेश्चंस आए हैं, इस तरह के क्वेश्चंस हमें करने चाहिए। ट्वेंटी थ्री में पता है क्या हुआ है, एक ही क्वेश्चन में दो या तीन कॉन्सेप्ट्स अप्लाई हुए, वो एक सॉलिड क्वेश्चन बन जाता है। किसी भी क्वेश्चन में अगर एक से ज्यादा कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन तो बच्चे को इजी लगता है, अरे ये तो यार टाइम कांस्टेंट पे था, ये तो डिस्टेंस कांस्टेंट पे था, टाइम स्पीड क्वेश्चन, ये तो सर्कुलर ट्रैक का इजी क्वेश्चन था। इजी क्वेश्चन कौन से हैं जिनमें सिर्फ एक ही कॉन्सेप्ट लग रहा हो। किसी क्वेश्चन में अगर दो या तीन या उससे ज्यादा कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं तो उसका फिर डिफिकल्टी लेवल बढ़ता चला जाता है, उसको सॉल्व करने में टाइम भी लगता है। अगर आपने रिसर्च करी होगी ना तो cat ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में चार क्वेश्चन करने पे, चार से पांच क्वेश्चन करने पे हमारा ninety to ninety three percentile बन गया था cat ट्वेंटी थ्री। मतलब पेपर डिफिकल्ट था, और जब पेपर डिफिकल्ट आता है तो सबके लिए डिफिकल्ट आता है। पेपर अगर इजी आएगा तो सबके लिए इजी आएगा, अगर पेपर इजी आएगा तो सब लोग स्कोर कर रहे होंगे उसमें। पेपर अगर डिफिकल्ट आ रहा है तो सब लोगों के लिए डिफिकल्ट होगा वो। तो पॉइंट यही है कि इन अस्सी डेज में हमें रिवीजन तो करना ही है जो हमने पढ़ा हुआ है पूरा, ठीक है। रिवीजन करने में इतना टाइम नहीं लगेगा आपको, मैक्स मैक्स किसी को टॉपिक के पूरे क्लास नोट्स रिवाइज करोगे तो पांच छह घंटे में हो जाएंगे। बट उसके बाद कैट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और ऐसे क्वेश्चन जो मतलब एग्जाम ओरिएंटेड हैं। एग्जाम ओरिएंटेड से मेरा मतलब क्या है, जिनमें दो या दो से ज्यादा कॉन्सेप्ट यूज होते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन ना हो कि ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन था। तो ये जो कॉन्सेप्ट्स है ना जिनमें मतलब एक जो ये क्वेश्चंस है ना जिनमें दो या दो से ज्यादा कॉन्सेप्ट्स यूज होते हैं, इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस को हम लोग बोल देते हैं एडवांस क्वेश्चन, डिफिकल्ट क्वेश्चन। और इन्हीं क्वेश्चंस को हर चैप्टर वाइज हमने रेडी किया है आप लोगों के लिए, और उसी चीज को हम लोग बताने वाले हैं बूस्टर कोर्स में। जो हमारा बूस्टर कोर्स स्टार्ट हो रहा है फिफ्थ ऑफ सितंबर, यानी कि टीचर्स डे से शाम को सात बजे, ठीक है। बूस्टर कोर्स स्टार्ट हो रहा है हम लोगों का। उसमें पहले एक शुरू की एक एक दो दो क्लासेस सबके लिए फ्री रहेंगी, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग बूस्टर कोर्स का प्लान कर रहे हो, ठीक है, तो फोर्थ सितंबर तक आप लोग बूस्टर कोर्स ले सकते हो, जिसमें आप लोगों को ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा प्राइस पर यूजिंग कोड बूस्टर। अगर आप लोग बूस्टर कोड यूज करोगे तो आपको ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। ये ऑफ सिर्फ आप लोगों को फोर्थ सितंबर तक मिलेगा, ये ऑफ सिर्फ आप लोगों को फोर्थ सितंबर तक मिलेगा, सिर्फ फोर्थ सितंबर तक। अब इस बूस्टर कोर्स में हम लोगों ने इसे लास्ट ईयर भी जब mba pathshala स्टार्ट किया था तो हम लोगों ने स्टार्टिंग बूस्टर कोर्स से ही करी थी, एंड बहुत सारे हमें पॉजिटिव रिव्यूज मिले थे। बच्चों ने हमें गूगल फॉर्म फिल आउट कराया था, उसमें बहुत सारे पॉजिटिव रिव्यूज दिए थे कि सर आपके बूस्टर कोर्स से मेरी बहुत हेल्प करी कैट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। तो उसी बूस्टर कोर्स का अपडेटेड वर्जन, क्योंकि लास्ट ईयर सिर्फ मैं क्या करा पाया था, क्वांट में सिर्फ पाँच सौ क्वालिटी क्वेश्चंस करा पाया था। इस बार पाँच सौ क्वेश्चन तो मैं लाइव क्लास में कराऊंगा क्वांट में। पाँच सौ क्वेश्चंस के मैंने आपके लिए टेस्ट रेडी करे हैं, टॉपिक टेस्ट, और दो सौ बीस क्वेश्चंस के लिए मैंने आपके टेन सेक्शन बना दिए हैं, और बाकी दो सौ अस्सी क्वेश्चंस के लिए मैंने आपके लिए मिक्स्ड क्वेश्चन बनाए हैं जो मिक्स्ड टेस्ट की फॉर्म में आपको मिलेंगे। तो it's a पूरा package of fifteen hundred questions of quantitative aptitude. ऐसे ही lrdi में विजय सर ने आपके लिए दो सौ पचास प्लस डीएलआर सेट्स बनाए हैं, and these are literally advance level sets, ठीक है। फिर ऐसे ही वीआरसी में हिमांशु सर ने आपके लिए three fifty plus CAT quality R C questions बनाए हैं एंड थ्री हंड्रेड से ज्यादा वीए क्वेश्चंस बनाए हैं। तो ये सब चीजें जब आप लोग एक एडवांस लेवल पे कर लोगे तो आपको लिटरली बहुत ज्यादा हेल्प होगी। मन में डाउट आता है, मैंने तो अभी एक महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट करी है, क्या मैं बूस्टर कोर्स ले सकता हूं? सर मैंने तो किसी और कोचिंग से पढ़ा हुआ है, क्या मैं बूस्टर कोर्स ले सकता हूं? सर मैंने लास्ट से कैट लिखा था, क्या मैं बूस्टर कोर्स ले सकता हूं? सर मैं तो एक साल पहले से पढ़ रहा हूं, मुझे तो सब आता है, क्या मैं बूस्टर कोर्स ले सकता हूं? ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके मन में आ रहे होंगे। अगर आप किसी और कोचिंग से पढ़ रहे हो, आपको लगता है कि यार mba pathshala का बूस्टर कोर्स डेफिनेटली मेरे स्कोर को बूस्ट करेगा। और मैं बोलता हूं ये डेफिनेटली करेगा, ये डेफिनेटली करेगा। जितना हमने बूस्टर कोर्स में करा कराएंगे ना आपको, ये आपके एग्जाम में जितने क्वेश्चंस आएंगे उससे सेवेंटी एट्टी टाइम्स है, उससे सेवेंटी एट्टी टाइम्स। अगर सिंपल सी बात है ना, क्वांट में मान लो बाईस क्वेश्चंस आ रहे हैं, मैं पंद्रह सौ क्वेश्चंस करा रहा हूं, तो लगभग सेवेंटी एट्टी टाइम्स में क्वेश्चंस करा रहा हूं आपको, और वो सारे अच्छे क्वेश्चंस होंगे, तो पूरे पूरे चांसेस हैं कि उसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम वाले दिन एग्जाम में दिखाई देंगे। And same as in D L R and same as in V R C, ठीक है। अब होता क्या है कि आपको लग रहा है कि आपकी कोचिंग अगर वो चीज नहीं करा रही है तो मोस्ट welcome, आप mba pathshala का बूस्टर कोर्स ज्वाइन करो। अगर आपको लगता है कि आपने अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी, अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी तो आप सारी चीजें कवर नहीं कर सकते, तो एटलीस्ट आप ये चीजें एडवांस चीजें तो करके चले जाओ, ठीक है। तीसरी चीज, आप एक साल पहले से पढ़ रहे हो, मैं क्या क्या बोल रहा हूं, पढ़ के सब जाते हैं, पढ़ के सब लोग सब लोग पढ़ के पेपर देने जा रहे हैं। अगर तीन लाख बच्चे फॉर्म भर रहे हैं तो मैं मान के चलूं डेढ़ लाख बच्चे पढ़ के जाएंगे, ठीक है। लेकिन क्या वो डेढ़ लाख उस लेवल के क्वेश्चंस करके जा रहे हैं? क्वांट सबने पढ़ा हुआ है भाई, क्वांट तो उस बच्चे ने पढ़ा हुआ है जो एस एस सी की तैयारी कर रहा है, जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो वो बाईस के बाईस क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकता। समझ रहे हो बात को? आपके सामने अगर मैं बाईस क्वेश्चन रख रहा हूं तो क्या आप बारह क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो, क्या आप तेरह क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो? ये पॉइंट है ना हमारा। हमें तो क्वांट तो यार हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बट कैट लेवल क्वांट, ठीक है, वो चीजें बहुत मैटर करती हैं। टाइम एंड वर्क है, टाइम एंड वर्क तो ग्रुप सी वाला बच्चे पढ़ रहे हैं जो ग्रुप सी गवर्नमेंट एग्जाम को क्लियर कर रहे हैं, ग्रुप डी वाला ही पढ़ रहे हैं, जो बच्चा रेलवे में मतलब अप्लाई कर रहा है वही पढ़ रहा है, बैंकिंग वाले पढ़ रहे हैं। बट कैट में किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं टाइम एंड वर्क के, वो पढ़ना जरूरी है हमें, ठीक है। तो वो सारे के सारे जो एग्जाम ओरिएंटेड फिल्टर्ड क्वेश्चंस है, मैंने बताया भी था एट्टी डेज वाला जो मैंने स्ट्रेटजी डाला था उसमें मैंने बताया भी था कि फिल्टर्ड कंटेंट पढ़ने की जरूरत है हमें। हम अनफिल्टर्ड कंटेंट कुछ भी ना पढ़ने बैठ जाएं। मेरे पास फला बुक है, मैं बुक से पढ़ना शुरू कर देता हूं इस टाइम पे, अब टाइम नहीं है बुक से पढ़ने का। अगर कैट ट्वेंटी फाइव देना है तो बुक से पढ़ो बैठ के। अब कैट ट्वेंटी फोर में एट्टी डेज का टाइम है, तो आपके पास आप खुद से रिसर्च नहीं कर सकते कंटेंट की, आपको इस टाइम पे फिल्टर्ड कंटेंट चाहिए कि ये कंटेंट, ये इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, प्रॉपर गाइडेंस के साथ चाहिए और वो, ठीक है। तो उसी उन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, ताकि इन लास्ट एट्टी डेज में अगर कोई बच्चा बहुत सीरियसली टारगेट कर रहा है तो डेफिनेटली उसका इन चीजों से स्कोर बूस्ट होगा। और मैं आपको लिटरली बताता हूं, आप नोटिस करना, आप बूस्टर कोर्स से पहले मॉक्स लगाना, पंद्रह बीस दिन या पच्चीस दिन बाद आप दोबारा से मॉक लगाना, आपका स्कोर डेफिनेटली आपको इंप्रूव होता दिखाई देगा। हमारे पास बच्चों के मैसेजेस आते हैं, पिछले साल बहुत मैसेज आते हैं, सर मैं बूस्टर से मेरे को ये हेल्प हुआ, मैं पहले ऐसे करता था, मुझे यहाँ से ये हेल्प मिली, पहले मैंने सिर्फ इजी इजी क्वेश्चंस करे थे, डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं करे थे। ये तो सारी मतलब प्रैक्टिकल चीजें हैं ना, ठीक है। So we will cover quality questions, exam oriented questions in our booster courses. आपके पास चॉइस है, या तो पूरा का पूरा बूस्टर कोर्स ले लो, ठीक है, जो कि नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का पड़ेगा आपको टिल फोर्थ सितंबर, ठीक है। इसके बाद ये टेन थाउजेंड एट हंड्रेड का हो जाएगा फोर्थ सितंबर के बाद, ठीक है।
अब दूसरी चीज, आप कहते हो नहीं यार मेरा तो सिर्फ क्वांट वीक है, जो मैं किसी और कोचिंग में हूं या मैं रिपीटर हूं या मैं पिछले एक साल से पढ़ रहा हूं तब भी मेरे को क्वांट नहीं समझ में आ रहा, मैं सिर्फ क्वांट का लेना चाह रहा हूं सर का बूस्टर कोर्स, तो आपके पास चॉइस रहेगी, आप इंडिविजुअल बूस्टर कोर्सेज भी ले सकते हो। तो आपको अगर आप इंडिविजुअल बूस्टर कोर्स लोगे तो आपको सारी क्वांट की क्लासेज मिलेंगी उसमें, ठीक है, और टेन क्वांट के सेक्शन में मिलेंगे, फिफ्टीन हंड्रेड से ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे आपको क्वांट के, ठीक है, टॉपिक टेस्ट मिलेंगे आपको, कम से कम कम से कम आपको बताऊं तो मैं लगभग लगभग पचास टॉपिक टेस्ट हैं विद वीडियो सॉल्यूशन, सारे टॉपिक्स के, अर्थमेटिक के भी, अलजेब्रा के भी, ज्योमेट्री के भी, नंबर्स के भी, मॉडर्न मैथ्स के भी, कम से कम पचास टॉपिक टेस्ट हैं विद वीडियो सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे। हर टॉपिक टेस्ट में दस क्वेश्चन होते हैं, पच्चीस मिनट का टाइम होता है। कुछ टॉपिक टेस्ट तो अगर बच्चों ने, जिन बच्चों ने सब्सक्राइब मतलब ये परचेज कर लिया है उनको तो दिखने शुरू भी हो गए उनके पोर्टल पे, वहां पे डला हुआ है arithmetic topic test, geometry topic test, वो मिलने शुरू भी हो गए होंगे, ठीक है। उनके वीडियो सॉल्यूशन डलते रहेंगे। मैं आपको बताऊंगा, जो बच्चे इसमें एनरोल करेंगे उनको मैं बताऊंगा कि कब तुम्हें टॉपिक टेस्ट देना है, कब तुम्हें मिक्स को मिक्स वो प्रैक्टिस करनी, मिक्स वाला प्रैक्टिस वाला टेस्ट देना है। Will discuss each and everything, ठीक है। So this is also starting from fifth September, क्योंकि उसी का पार्ट है, बस ये इंडिविजुअल है। ऐसे ही एलआरडीए का इंडिविजुअल भी है जो विजय सर कवर करेंगे, और ऐसे ही वीआरसी का भी इंडिविजुअल है जो हिमांशु सर कवर करेंगे। तो ये तो थी सारी की सारी बूस्टर कोर्स के बारे में बातें, ठीक है। मैं बता रहा हूँ फिल्टर्ड कंटेंट पढ़ना है, मैंने बोला ना revision, CAT P Y Qs plus difficult questions, जिन क्वेश्चंस में आपका सिंगल कॉन्सेप्ट यूज ना होता हो, दो कॉन्सेप्ट या दो से ज्यादा कॉन्सेप्ट यूज होते हो, जिस तरह के क्वेश्चंस आपको कैट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में दिखे। वो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन याद है जिसमें हार्मोनिक मीन का कॉन्सेप्ट भी यूज हुआ था। ये जो रेशो वाला क्वेश्चन बता रहा मैं, डायमंड स्टोन वाला, जिसमें मैक्सिमम मिनिमम पॉसिबल वैल्यूज भी उसने पूछ लिया डिफरेंस के बीच में। तो ये वही क्वेश्चन है जिनमें एक कॉन्सेप्ट नहीं दो कॉन्सेप्ट लग रहे थे। तो बेसिकली हमें इस तरह के क्वेश्चंस इस पॉइंट ऑफ टाइम पे प्रैक्टिस करने चाहिए, ठीक है। बाकी हमें क्या नहीं करना चाहिए, मेरा मानना है कि हमें इररिलेवेंट कंटेंट नहीं पढ़ना चाहिए। इस टाइम पे वो टाइम है कि हमें पता होना चाहिए स्मार्ट वर्क कि वो कौन कौन से टॉपिक्स हैं जिनसे हमारे एग्जाम का ज्यादा वेटेज है, तो हमें उनका रिवीजन पहले करना चाहिए। अगर कोई ऐसा टॉपिक है जिसका वेटेज कम है तो हमें उसका रिवीजन सबसे बाद में करना है। स्मार्ट वर्क बहुत जरूरी है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा ना हो कि हम अपना एक मैक्सिमम टाइम किसी एक ऐसे सेक्शन को दे रहे हैं जो सेक्शन मेरा ऑलरेडी स्ट्रांग है, जिसमें मेरा ऑलरेडी अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, मैं उसको और ज्यादा टाइम दे रहा हूं। तो ये गलती है बहुत सारे बच्चे करते हुए देखे मैंने। कुछ बच्चे एलआरडीए में बहुत कंफर्टेबल फील करना शुरू कर देते हैं, तो वो दिन में आठ आठ एलआरडी के सेट्स कर रहे हैं, उनको वीआरसी भले ही नहीं आता हो। तो आपको पता होना चाहिए क्या आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, क्या आपका वीक पॉइंट है। हर टाइप का बच्चा अवेलेबल है, मतलब प्रोडक्टिव पढ़ना है। और मैं बहुत बार बच्चों को देखता हूं अपने ऑफलाइन सेंटर में, बच्चे क्या करते हैं, दो घंटे तक बैठे हैं, मैं पूछता हूं दो घंटे में क्या किया, सर ये आठ क्वेश्चंस मैंने बनाए हैं। अगर दो घंटे में आप क्वांट के आठ क्वेश्चंस बना रहे हो तो लिटरली आप टू एक्स टाइम ले रहे हो, मुझे ऐसा लगता है एक घंटे में आपके आठ क्वेश्चंस बन जाने चाहिए। बेसिकली जब आप रिवीजन कर रहे होते हो तो आपको बहुत कम टाइम लगना चाहिए। रिवीजन के लिए मैंने मैं रेशो का रिवीजन करूंगा, दो दिन का मैंने टाइम निकाला है।
मतलब दो दिन रिवीजन, अरे दो दिन में तो बच्चा रेशियो जैसे चैप्टर कंप्लीट कर लेता है, ठीक है। तो हमें अपनी जो कैलकुलेशन है वो बहुत ही सॉलिड तरीके से करनी है, अपने टाइम की कैलकुलेशन। ये नहीं कि मैं रात को दस बजे बिस्तर में चला जाता हूँ, सुबह दस बजे आ, मुझे होश आता है, पूरा बारह घंटे में सोने के लिए मैंने निकाल रखे हैं। एक एक मिनट आपके लिए लिटरली इस टाइम पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब आपको तो किसी से अगर पंद्रह मिनट फोन पे बात भी कर रहे हो ना तो आपको सोचना चाहिए क्या लिटरली ये पंद्रह मिनट मुझे देने चाहिए अभी, ये तो मैं ट्वेंटी फोर्थ नवंबर के बाद भी दे सकता हूं। तो it's all up to you guys, आपको बहुत ही सॉलिड तरह से प्लानिंग करो, ये अस्सी डेज में इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो ताकि ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को ना एग्जाम देके हमें ये फील ना आए काश मैं ये कर लेता, काश मैं थोड़ा सा और बढ़े। वो काश वाला कॉन्सेप्ट ना ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को ना आए जब हम पेपर देके बाहर निकल रहे हो। हमें जो भी करना है उससे पहले ही कवर करना है, उसके बाद I think हमें ये मौका मिलेगा तो फिर अगले साल मिलेगा, सीधा एक साल बाद मिलेगा। तो अपने अस्सी डेज बहुत ही सॉलिड तरह से प्लान करो। विजय सर ने पूरा पचहत्तर डेज का प्लान डाला है यूट्यूब पे, आप वो वीडियोस देखो जाके। मैंने पूरा अस्सी डेज का प्लान आपका बनाया है डे वाइज। ऐसे ही हिमांशु सर ने आपका पूरा टिप्स वाला एक वीडियो बनाया है वीआरसी टिप्स का, वो देखो आप जाके, एंड लिटरली आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। बट वीडियो सिर्फ देखना नहीं होता, उसमें जो मैं बोल रहा हूं वो इंप्लीमेंट भी करो। वीडियोस तो आप मेरे साथ साथ बाकी दस लोग भी देखते होंगे, बट आप इंप्लीमेंट कर पा रहे हो क्या? क्योंकि रिजल्ट इंप्लीमेंटेशन से निकलेगा। वीडियोस देख ली स्ट्रेटेजी की, बन गए, ऐसे थोड़ा ही होता है। देखते रहो स्ट्रेटेजी की वीडियोस दिन भर बैठ के, कुछ भी नहीं होगा। आप तो स्ट्रेटेजीज देख रहे हो ना, सिर्फ इंप्लीमेंट थोड़ा ही कर रहे हो। तो स्ट्रेटेजीज को इंप्लीमेंट भी करो, ठीक है, एंड रिवीजन करो इस टाइम पे विद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो तो जो कि मैं आपको लाइव कराने वाला हूं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप मेरे भरोसे छोड़ सकते हो, मैं सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अपने यूट्यूब चैनल mba pathshala पे आपको लाइव कराऊंगा, जो कि आज ही से हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है, रात को साढ़े दस बजे मिलेंगे। दूसरी चीज, जो हमारा बूस्टर कोर्स स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, अपना एक वाइस डिसीजन आप ले सकते हो और बूस्टर कोर्स में एनरोल कर सकते हो, ताकि हमारे मन में वो काश वाला कॉन्सेप्ट ना आए, काश मैं ये कर लेता तो शायद मेरा ये हो जाता, काश मैं कर लेता तो शायद ये हो जाता, ठीक है। इससे रिगार्डिंग अगर आपको कोई और भी डाउट रहता है आपके मन में, इसमें मतलब आप ही मान के चलो आ, मतलब हंड्रेड से ज्यादा लाइव क्लासेस होंगी, ठीक है। जहां तक मुझे लग रहा है मेरी ही क्वांट की इसमें लगभग फिफ्टी लाइव क्लासेस होंगी, पचास लाइव क्लासेस तो मैं लूंगा ही लूंगा कम से कम, और हर क्लास मतलब दो घंटे की तो होगी, ठीक है। ऐसे ही एल आर डी आई में होगा और ऐसे ही वीआरसी में होगा। तो जहां तक मुझे लग रहा है इस बूस्टर कोर्स की अगर मैं बात करूं तो ओवरऑल इसमें ढाई सौ घंटे से ज्यादा लाइव क्लासेस होंगी ओवरऑल तीनों सब्जेक्ट्स की। खाली क्वांट के बोलोगे तो मैं बोलूंगा हंड्रेड आवर्स से ज्यादा हमारी लाइव क्लासेस होंगी, ठीक है। ओवरऑल इसमें ढाई सौ घंटे तो आराम से क्रॉस होगा। लाइव क्लासेस, हमें लाइव पढ़ना चाहिए ना, हमारा शेड्यूल बनता है एक। रिकॉर्डिंग तो बहुत सारी अवेलेबल है, तुम कितनी रिकॉर्डिंग्स देख लोगे, पूरा देख लो, यूट्यूब पे सब कुछ फ्री पड़ा हुआ है, सब फिल्टर्ड कर लो, पढ़ लो, कितना इतना टाइम है नहीं तुम्हारे पास। At this moment of time you really need filtered content, exam oriented content, advance question का कंटेंट, ठीक है, जो कि आपको इसके थ्रू मिल जाएगा।
बाकी यार कोई भी मन में डाउट हो, कुछ भी दुख दर्द परेशानी हो, तो मैं यूट्यूब पे लाइव आना शुरू करूंगा, तो हम वहां पे भी अपने डाउट्स डिस्कस कर लेंगे। और दूसरी चीज, अगर इन बूस्टर कोर्सेज से रिगार्डिंग कोई डाउट है आपके मन में तो आप हमारी टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हो। गिवन नंबर्स पे मैंने आपको नंबर्स बताए भी थे, ये हमारे टीम के नंबर है six three nine six one six three seven double one eight one seven one one double three four double zero, ठीक है। I hope आपके बहुत सारे डाउट्स मैंने क्लियर कर दिए होंगे। और दूसरा मैंने आपको ये भी बताया है कि क्या करना है, रिविजन करना है और कम टाइम में करना है, अपना प्रोडक्टिव पढ़ाई करनी है, अपना टाइम कहीं पे वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। और दूसरी चीज, हमें स्मार्ट वर्क करना है, क्या नहीं करना है क्या करना है, मैंने वो भी आपको पैरेलली बताया है। अगर आप ये सब्जेक्ट वाइज देखना चाहते हो तो ऑलरेडी यूट्यूब पे विजय सर ने lrdi का पूरा स्ट्रैटेजी बता दिया है और मैंने पूरा क्वांट का अस्सी डेज का डे वाइज प्लान डाल दिया है। वो वीडियोस देखो और सिर्फ देखना नहीं है, उनको इंप्लीमेंट भी करो। जैसे मैंने क्वांट का बनाया ना वो अस्सी डेज का प्लान, उसी प्लान को मैं एज it is अपने बूस्टर कोर्स में इंप्लीमेंट करूंगा, उसी प्लान को मैं एज it is अपने बूस्टर कोर्स में इंप्लीमेंट करूंगा, ताकि हमारा मतलब एक आप भी पैरेलली उसी चीज को फॉलो कर रहे हो और जैसे मैं भी वही चीजें फॉलो कर रहा हूं, ठीक है। तो it's all up to you. अगर आपको खाली क्वांट पढ़ना है तो क्वांट का बूस्टर कोर्स ले लो, खाली तीनों सब्जेक्ट्स कवर करने हैं तो तीनों सब्जेक्ट्स का ले लो, ठीक है। तो मिलते हैं फिर, ठीक है, आज रात साढ़े दस बजे लाइव मिलते हैं यूट्यूब पे। फिर हम लोग आ, क्या कहते हैं, बूस्टर कोर्स में तो लाइव मिलेंगी, उसमें तो हमारी क्लासेस हुआ ही करेंगी, वीक में four to five sessions live हुआ करेंगे क्वांट के, ऐसे ही four to five session L R D A के, three to four sessions V R C के। तो this is all about of today session. I hope आपको इस सेशन में कुछ चीजें समझ में आई होंगी कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और सारे के सारे डाउट्स आपके बूस्टर कोर्स के क्लियर हुए होंगे। ये जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ है this is the minimum चीज जो हम आपको बूस्टर कोर्स में देंगे। Complete quant D L and V R C revision with advance question, fifteen hundred plus quant question, two fifty plus D L R set, three fifty plus cat quality R C question plus three hundred plus V A question, thirty sectional test, weekly ten to twelve live classes होंगी, बारह तो होंगी ही होंगी, ठीक है। Topic test with video solutions मिलेंगे आपको, इतने भी टॉपिक टेस्ट सबका वीडियो सॉल्यूशन आपको मिलेगा। क्वांट बूस्टर कोर्स में आपको खाली क्वांट की चीजें हैं जो आपको मिलेंगी, interactive live session, topic test, video solution, ten quant के सेक्शन मिलेंगे, one fifty quant question, complete quant revision with advanced question. पढ़ा तो बहुत है, क्या कैट लेवल पढ़ा है ये मैटर करता है, ठीक है। चलो see you soon guys, bye bye, take care, ठीक है। एंड लिटरली यार पढ़ लो, ये अस्सी डेज बहुत शिद्दत से पढ़ लो, तुम्हें रिजल्ट मिलेगा। पढ़ो तो सही, ठीक है। वो बोलते हैं ना, कर्म तो करो फल की इच्छा मत करो। ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक कर्म कर लो जितना ज्यादा कर सकते हो, ठीक है। चलो see you guys, bye bye, take care.